अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगी इर्रेगुलर पीरियड के बारे में कि हमारे periods इर्रेगुलर क्यों होते हैं और इर्रेगुलर पीरियड किसे कहते हैं। और साथ ही साथ मैं आपके साथ में कुछ टिप्स शेयर करूंगी जिससे आपके periods रेगुलर हो जाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। इर्रेगुलर पीरियड लेडीज़ में कॉमन प्रॉब्लम है, लेकिन समय रहते ही हमें इसे क्योर कर लेना चाहिए क्योंकि आगे चलकर इसके बहुत सारे हार्मफुल इफ़ेक्ट्स हमें झेलने पड़ते हैं। नॉर्मल पीरियड साइकिल 21 डेज़ से 40 डेज़ का माना जाता है। अगर 21 डेज़ से पहले हमारा पीरियड आता है या 40 डेज़ के बाद आता है तो इसे इर्रेगुलर पीरियड कहते हैं। कभी-कभी टाइम से पहले ही यानी कि 15 डेज़ पर ही हमें हैवी ब्लीडिंग शुरू हो जाती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें दो-दो महीना पीरियड ही नहीं आता है। अगर आता है तो बहुत ही ज़्यादा पेन होता है जो नॉर्मल नहीं होता है, तो इसे हम इर्रेगुलर पीरियड में काउंट करते हैं। हमारे periods इर्रेगुलर क्यों हो जाते हैं? ज़्यादातर irregular periods hormonal imbalance की वजह से होते हैं। इसके अलावा थायराइड भी एक बहुत बड़ी वजह है जिससे हमारे periods इर्रेगुलर हो जाते हैं। थायराइड आपको हाइपरथायरॉयडिज्म हो या हाइपोथायरॉयडिज्म हो, दोनों ही कंडीशन में periods इर्रेगुलर हो जाते हैं। इसके अलावा बीइंग अंडरवेट और ओवरवेट, ये दोनों सिचुएशन में भी हमारे periods इर्रेगुलर होते हैं। बर्थ कंट्रोल पिल्स या दूसरी कोई मेडिसिन रेगुलर यूज़ करने से भी periods इर्रेगुलर हो जाते हैं। स्ट्रेस लेने से भी periods इर्रेगुलर होते हैं। जब हम बहुत ज़्यादा इमोशनली स्ट्रेस लेते हैं तो हमारे periods इर्रेगुलर हो जाते हैं। किसी किसी लेडीज़ को ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पर periods इर्रेगुलर हो जाते हैं, लेकिन ये कॉमन नहीं है। बहुत कम लोगों में ऐसा देखने मिलता है कि ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पर periods इर्रेगुलर हो जाएं, क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम पर हमारे हार्मोन्स थोड़ा सा चेंज होते हैं, जिसकी वजह से हो सकता है हमारे periods पर असर पड़े और periods इर्रेगुलर हो जाएं। लेकिन आप जब फीडिंग कराना बंद करेंगे तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सबसे ज़्यादा जो लेडीज़ में प्रॉब्लम पाई जाती है वो है पीसीओएस यानी कि polycystic ovary syndrome. PCOS hormonal imbalance की वजह से होती है। हमारी ओवरी में छोटी-छोटी गांठें बन जाती है जिसे हम पीसीओएस या पीसीओडी कहते हैं। इसकी वजह से हमारे periods इर्रेगुलर हो जाते हैं। विटामिन डी डेफिशिएंसी से भी पीरियड इर्रेगुलर हो जाते हैं। विटामिन डी की कमी से ओवल्यूशन टाइम पर नहीं होता है, यही वजह है कि हमारे periods रेगुलर नहीं आते हैं। हमारा ओवल्यूशन अगर टाइम पर नहीं होगा तो हमारा पीरियड रेगुलर कभी नहीं आएगा। हमें अपने periods को रेगुलर करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर हमारा periods इर्रेगुलर होगा तो आगे चलकर बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो हमें हो सकती हैं। सबसे पहले हमें अपने periods रेगुलर करने के लिए प्रॉपर वॉक करना है। इसके अलावा आपको योगा करना है। योगा भी आपको किसी एक्सपर्ट के थ्रू करना है। योगा और एक्सरसाइज ऐसी चीज़ है जो आप किसी यूट्यूब पर देखकर कुछ भी नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आपको प्रॉपर गाइड चाहिए।
बिना गाइडेंस के ये सारी चीज़ें आपके लिए नुकसानदेह हो सकती है, इसीलिए आप कोई भी योगा या एक्सरसाइज बग़ैर किसी गाइडेंस के ना करें। एक हेल्दी वेट मेंटेन करना ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा अंडर वेट या ओवर वेट होना अच्छा नहीं होता है, इसीलिए आपकी जितनी हाइट है उस हिसाब से अपने वेट को मेंटेन करें। इसी के साथ साथ आपको हेल्दी डाइट लेने की भी ज़रूरत है। अपनी डाइट में विटामिन रिच फूड को ऐड करें। ऐसे फूड लें जिसमें विटामिन्स हो, मिनरल्स हो, आयरन हो, कैल्शियम हो। आप ऐसे फूड को अपनी डाइट में ऐड करें। इसके अलावा आप फूड सप्लीमेंट भी ले सकते हैं, लेकिन फूड सप्लीमेंट आपको बगैर डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के नहीं लेना है। बगैर डॉक्टर की एडवाइस के कोई भी दवा, कोई भी सप्लीमेंट आप नहीं ले सकते हैं। एप्पल साइडर विनेगर पीने से भी हमारा periods रेगुलर हो जाता है। इसे वेट लॉस करने में भी यूज़ किया जाता है। इसके अलावा ब्लड शुगर को लेवल करने और इंसुलिन लेवल को मेंटेन करने के लिए भी ये हमारी मदद करता है। एप्पल साइडर टेस्ट में थोड़ा कड़वा होता है, मगर इसके हेल्थ बेनिफिट्स कमाल के हैं। आप एप्पल साइडर को इक्वल क्वांटिटी पानी में ऐड करें और इसमें एक टेबल स्पून हनी का ऐड कर लें। इससे इसका टेस्ट थोड़ा चेंज हो जाएगा और आप इसे आसानी से कंज्यूम कर सकेंगे। पाइनएप्पल मेंस्ट्रुअल periods को रेगुलर करने के लिए पॉपुलर home remedy है। पाइनएप्पल में विटामिन सी होता है। पाइनएप्पल हमारे पेल्विक रीजन को हीट जनरेट करता है। पाइनएप्पल में ब्रोमेलिन होता है, ये हमारे यूट्रस की लाइनिंग को सॉफ्ट करता है, जिससे periods टाइम पर आते हैं और हमारे periods में जो पेन वगैरह होता है उससे भी हमें रिलीफ मिलता है। जिंजर हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपने खाने पीने में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमें इसकी हेल्थ बेनिफिट नहीं मालूम होती। जिंजर इन्फ्लामेशन को डिक्रीज़ करके डाइजेशन को स्टिमुलेट करता है। जिंजर वेट लॉस में हमारी हेल्प करता है, ये बेली फैट को रिड्यूस करता है। सिनामन यानी कि दालचीनी। दालचीनी में एंटी इन्फ्लामेटरी होता है, इससे बैड कोलेस्ट्रॉल कम होता है। सिनामन में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, यह हमारे बॉडी के इन्फेक्शन से फाइट करता है, हमारे डैमेज टिश्यूज़ को रिपेयर करता है। ओवरऑल ये हमारी पूरी बॉडी को डिटॉक्स करता है। एक इंच अदरक का टुकड़ा क्रश करके ले लें या कट करके ले लें। साथ ही एक चम्मच दालचीनी का पाउडर या इसकी स्टिक ले लें। अब इन दोनों को एक गिलास पानी में बॉईल करें। जब पानी बॉईल हो जाए तो इसे छान कर अलग कर लें। इस टी को आपको सुबह में खाली पेट नाश्ते से एक घंटा पहले पीना है। इस टी को पीने से आपके periods रेगुलर आ जाएंगे, periods में होने वाली जो पेन है वो नहीं होगी, साथ ही साथ हार्मोन्स बैलेंस हो जाएंगे। मेरी दी हुई टिप्स को अगर आप फॉलो करें तो दो से तीन महीने में ही आपके periods रेगुलर होना शुरू हो जाएंगे। पीरियड से रिलेटेड जो भी आपकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। वीडियो पसंद आए तो LIKE, SHARE and SUBSCRIBE ज़रूर करें।